हेलो एवरीवन, आप सब कैसे हैं? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और हेल्दी कटहल की सब्जी, जो कि बहुत ही कम समय में बन जाती है और इसके टेस्ट तो लाजवाब हैं। तो चलिए दोस्तों, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर हमने कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए 500 ग्राम कटहल को ले रखा है। इसे अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। अब हमने गैस पर रखा है कुकर और कुकर में हमने डाल दिया सरसों का तेल। अब हम सबसे पहले कटहल को फ्राई कर लेंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से हम कटहल को डाल देंगे। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तभी हम कटहल को डालकर फ्राई करेंगे। तो सारा कटहल हम कुकर के अंदर डाल देते हैं और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। जब तक इसका थोड़ा सा कलर चेंज नहीं हो जाता है तब तक हमें इसे चलाते हुए, उलटते पलटते हुए फ्राई कर लेना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कहीं भी थोड़ा सा कटहल जो है चिपक नहीं रहा है कुकर के अंदर, क्योंकि हमने तेल गर्म हो गया था तभी कटहल को डाला था कुकर के अंदर, तो इसलिए ये कटहल कहीं भी थोड़ा सा चिपक नहीं रहा है। तो ध्यान रखना दोस्तों, तेल जब गर्म हो जाए तभी कटहल को फ्राई करना, तब आपका कटहल बिल्कुल भी कुकर या कढ़ाई में चिपकेगा नहीं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, तड़के में हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की प्याज को इस तरीके से स्लाइस में काट लिया है। एक हरी मिर्ची, पाँच से छः कली लहसुन, एक इंच अदरक के टुकड़े को हमने बारीक कट कर लिया है। दो टमाटर को बारीक टुकड़े में हमने कट कर रखा है। तो इन सभी चीज़ों को हम मिक्सर में पीसेंगे नहीं, इनका पेस्ट नहीं बनाना है। साथ ही हमने यहाँ पर खड़े मसाले में एक टुकड़ा अदरक, एक टुकड़ा हमने दालचीनी ले रखा है। साथ ही हमने छोटी इलायची, बड़ी इलायची, लौंग दो से तीन, और साथ ही हमने यहाँ पर कुछ काली मिर्च ले रखा है दोस्तों। और हमारा कटहल भी फ्राई हो गया, अब इसे हमने निकाल लिया। अब यहाँ पर हमने डाल दिए जो हमने खड़े मसाले ले रखे थे। साथ ही अब यहाँ पर डाल देंगे एक आधा छोटी चम्मच जीरा और इन सभी तड़के को अच्छे से हम चटक जाने देते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों, तेल बिल्कुल गर्म है और हमारा जो है ए, मसाला जो हमने ले रखा था साबुत, ये भी अच्छे से चटक गया है। ये देख सकते हैं, तो ये अच्छे से चटक गया है। अब यहाँ पर हम डाल देंगे अपने प्याज को। तो प्याज को हमें तब तक भुनना है जब तक कि कैरमलाइज नहीं हो जाती है, तब तक ही हमें प्याज को भुनना है। इससे ज़्यादा हम प्याज को नहीं भुनेंगे। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं इस तरीके से हम चलाते हुए प्याज को भून लेंगे। तो इसे बस एक से दो मिनट तक भुनेंगे प्याज को, ज़्यादा नहीं भुनना है या इस प्याज को गोल्डन ब्राउन भी नहीं करना है, बस कैरमलाइज होने तक प्याज को फ्राई कर लेना है। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से भून रही है। प्याज जब भी भुने दोस्तों तो हाई फ्लेम पर भुने, वरना प्याज से पानी छोड़ने लगती है तो इसमें टाइम लगता है। तो यहाँ पर हम हाई फ्लेम पर प्याज को भून लेते हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं। अब यहाँ पर डाल देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, अदरक और मिर्ची, लहसुन को साथ में डाल देंगे। लहसुन को हम बिल्कुल भी काटेंगे नहीं दोस्तों, लहसुन ऐसे ही गल जाएगा, जिससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इस तरीके से हम इन सभी चीज़ों को भून लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं प्याज भी हमारी भून गई है, यानी कि कैरमलाइज होने तक। अब साथ ही हमने डाल दिया बारीक कटे हुए टमाटर को। अब जब हमने टमाटर डाला है तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे नमक, जैसे कि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट होकर गल जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने डाल दिया स्वादानुसार नमक, जितना कि हमें सब्जी में चाहिए। और इन सभी चीज़ों को अच्छे से चलाकर भूनते हैं। अब यहाँ पर हम मसाले ले लेते हैं। तो मसाले में डेढ़ चम्मच हम यहाँ पर धनिया पाउडर लेंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों, डेढ़ चम्मच हमने धनिया पाउडर ले लिया। अब यहाँ पर हम ले लेंगे काश्मीरी लाल मिर्च दो छोटी चम्मच, ये देख सकते हैं, जिससे कि कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और अब यहाँ पर ले लेंगे एक आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, जिससे कि कलर बहुत ही अच्छा आए। और अब यहाँ पर ले लेंगे भुना कुटा हुआ जीरा पाउडर, इससे फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और अब यहाँ पर हम पानी डालकर इसको मिक्स कर लेंगे, जिससे कि मसाला अच्छे से फूल जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने पानी डाल दिया मसाले के अंदर और इस तरीके से मसाले को मिला लेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से फूल जाए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस तरीके से हमने पानी डालकर मसाले को अच्छे से मिक्स कर लिया है। इससे मसाला हमारा जल्दी से फूल जाएगा। और चलते हैं अब अपने कढ़ाई की गैस की तरफ और देख लेते हैं अपने टमाटरों को। तो ये देख सकते हैं हमारा टमाटर भी यहाँ पर सॉफ्ट हो गया है। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे जो हमने मसाले को घोल रखा था। तो दोस्तों यहाँ पर हमने Garam masala नहीं यूज़ किया है क्योंकि हमने खड़े मसाले पहले से ही डाल रखा है, तो इसमें फ्लेवर बहुत ही अच्छा आ जाएगा। तो इसलिए हमने यहाँ पर Garam masala नहीं डाला है। तो मसाला हमने डाल दिया। आप कटोरी को धुलकर भी डाल देंगे, मसाले को बिल्कुल वेस्ट नहीं होने देंगे। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हमने यहाँ पर डाल दिया है मसाले को और हम मसाले को चलाकर भून लेंगे और एक बेसन आने तक मसाले को हम पक जाने देते हैं। तो यहाँ पर हमने लगा दिया कुकर की लिड और यहाँ पर बेसन आ गया है। और अब हम ढक्कन हटाकर देख लेते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों पूरा बेसन निकल गया है और मसाला भी अच्छे से पक गया है। और थोड़ा सा मसाले को हम चलाकर पका लेते हैं दोस्तों। तो ये देख सकते हैं लहसुन वगैरह सारा सब कुछ अच्छे से गल गया है। बस मसाले को थोड़ा सा हम ड्राई कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे कटहल जो हमने फ्राई कर रखा था। दोस्तों आप देख सकते हैं कितने अच्छे से लहसुन जो है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। आप ग्रेवी देख सकते हैं, यहाँ पर हमने मिक्सर का भी नहीं यूज़ किया, लेकिन हमारी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनी हुई है। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे कटहल को जो हमने फ्राई करके रखा था। तो ये देख सकते हैं दोस्तों अब मसाले के साथ अच्छे से हम कटहल को भून लेंगे। ये देख सकते हैं दोस्तों कितने अच्छा लग रहा है ऐसे ही देखने में, लेकिन आ, हमें एक बिसन लगने तक इस कटहल को पका लेना है क्योंकि कटहल अभी हमारा कच्चा है, क्योंकि सिर्फ इस ये फ्राई हुआ है बस। तो ये देख सकते हैं अच्छे से हमने मसाले के साथ कटहल को भून लिया है दोस्तों।
एकदम मिक्स हो गया है अच्छे से। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे पानी। तो ज़्यादा पानी का यूज नहीं करेंगे, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों जितना ज़रूरत हो पानी वह इतना आप डाल सकते हैं, या आप जितना गाढ़ा या पतला खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर पानी का यूज कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर एक गिलास पानी का यूज किया है और हमने लगा दिया कुकर में लिड और एक बेसन आने तक हमें कटहल को पका लेना है। ज़्यादा नहीं पकाना है दोस्तों, इसका हलवा नहीं बनाना है क्योंकि कटहल अगर टूट जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इसलिए हमें एक ही बेसन तक ये लगने तक इसे पकाना है। तो ये देख सकते हैं एक बेसन आ गया और हमारा कटहल जो है अच्छे से पक गया है। तो बिल्कुल गर्मा गर्म हमारी सब्जी बनकर रेडी है खाने के लिए। तो दोस्तों इसे हमने चला लिया है और अब यहाँ पर हम डाल देंगे बारीक कटे हुए हरा धनिया के पत्ते, जिसे कि लुक और टेस्ट दोनों ही बहुत ही अच्छा आता है। तो आप अपने श्रद्धा अनुसार यहाँ धनिया के पत्ते को डाल सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी अच्छी लग रही है हमारी कटहल की सब्जी। अब यहाँ पर हम आपको निकाल कर भी दिखा देते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, अब यहाँ पर एक लेंगे चम्मच और चम्मच से ये देख सकते हैं तोड़कर दिखा देते हैं। दोस्तों देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट हमारी सब्जी बनकर रेडी हुई है। बिल्कुल भी ऐसे टूट भी नहीं रही है, लेकिन ऐसे खाने में बहुत ही ज़्यादा ये सॉफ्ट हमारी सब्जी है। तो यहाँ पर आप एक प्लेट के अंदर हम सब्जी को निकाल लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इसका लुक और कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो इसे आप चावल, रोटी, पूड़ी, पराठे किसी के भी साथ इंजॉय कर सकते हैं। दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा यमी और बहुत ही टेस्टी लगती है। यहाँ पर आपको मिक्सर की भी ज़रूरत नहीं है, बिना मिक्सर के भी आपकी ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा गाढ़ी बनकर रेडी होगी। तो दोस्तों वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे न्यू और टेस्टी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care. तो यहाँ पर आप डाल देते हैं थोड़ा सा धनिया का पत्ता। बस हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है।